गुड मॉर्निंग क्लास। आज हम लोग Trignomentry का अगले, अगला टॉपिक वहीं प्रोसीड करेंगे। पहला क्वेश्चन है sine twenty seven, sine twenty seven upon cos sixty three का मान ज्ञात कीजिए। ये हमको फाइंड आउट करना है। तो देखिए sine twenty seven, sine twenty seven को क्या लिख सकते हैं, साइन नाइन्टी माइनस सिक्सटी थ्री, क्योंकि नाइन्टी में जब सिक्सटी थ्री को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ट्वेंटी सेवन बचेगा। और साइन नाइन्टी माइनस थीटा ये किसके इक्वल होता है, कॉस थीटा। ये हम प्रीवियस लेक्चर में ब-, इसको हम बता चुके हैं। तो यहाँ पे sine ninety minus theta is equal to cos theta, तो sine ninety minus sixty three is equal to cos sixty three. तो अब साइन ट्वेंटी सेवन की वैल्यू क्या हो गई, कॉस सिक्सटी थ्री। तो यहाँ पे जो साइन ट्वेंटी सेवन की वैल्यू है ऊपर कॉस सिक्सटी थ्री रख देंगे और नीचे भी कॉस सिक्सटी थ्री है, तो अपॉन कॉस सिक्सटी थ्री दोनों कैंसिल होकर के क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा इसकी वैल्यू। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे यहीं पे, cos eighteen upon sine seventy two का मान ज्ञात कीजिए। तो इसका सोल्यूशन भी कुछ उसी तरीके से है। सोल्यूशन इसका है कॉस एट्टीन, कॉस एट्टीन को क्या लिखेंगे, cos ninety minus seventy two, क्योंकि नाइन्टी में जब सेवेंटी टू को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो एट्टीन बचेगा और ये किसके इक्वल हो जाएगा, साइन सेवेंटी टू के इक्वल ये हो जाएगा। ठीक है, तो ये कॉस एट्टीन की वैल्यू रखेंगे साइन सेवेंटी टू, तो sine seventy two upon sine seventy two cancel होकर के क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा इसकी वैल्यू। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये है cos eighteen minus sine twenty two का मान ज्ञात करिए। तो कॉस फोर्टी एट को क्या लिखेंगे, cos ninety minus forty two, ninety में जब फोर्टी टू को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो क्या बचेगा, सॉरी कॉस, हाँ जब नाइन्टी में फोर्टी टू को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो फोर्टी एट आएगा, तो कॉस नाइन्टी माइनस फोर्टी टू को क्या लिखेंगे, साइन फोर्टी टू, तो sine forty two minus sine forty two ये कैंसिल होकर के क्या दे देगा, ज़ीरो दे देगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये है यदि sine A is equal to three upon four हो तो कॉस ए तथा टेन ए का मान ज्ञात करिए। देखिए आपको साइन ए की वैल्यू दी है तीन बटा चार और ये क्या इस किसके इक्वल होता है, आपने ये फार्मूला बताया ही था हमने, लाल बटे का का साइन किसके इक्वल होता है, लंब बटे कर्ण, कॉस किसके इक्वल होता है, आधार बटे कर्ण, और टेन लंब बटे आधार के इक्वल होता है।
ठीक है, तो यानी जब साइन गिवन हो तो ये किसके क्या गिवन है, लंब बटे कर्ण। तो लंब कितना हो जाएगा, कंपेयर करा लेंगे यहाँ से, लंब की वैल्यू थ्री आएगी और कर्ण, कर्ण कितना आएगा चार, आधार निकालना है। तो यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम ये लगा दिए हैं। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, कर्ण का स्क्वायर इज इक्वल टू लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो कर्ण का स्क्वायर चार और लंब का स्क्वायर तीन, आधार का स्क्वायर निकालना है तो सोलह minus nine is equal to आधार का स्क्वायर, आधार किसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, अंडर रूट सेवन। तो कॉस ए, कॉस ए किसके इक्वल होता है, आधार बटे कर्ण, तो under root seven upon four. और टेन ए किसके इक्वल होता है, लंब बटे आधार, लंब ये देखिए यहाँ पे टेन ए, लाल बटे काका लगाएंगे तो टेन किसके इक्वल हो जाएगा, लंब बटे कर्ण के इक्वल हो जाएगा। तो लंब सॉरी लंब बटे आधार के इक्वल हो जाएगा, थ्री अपॉन रूट सेवन इसकी वैल्यू आ जाएगी। एक हमको प्रूफ करना है वन माइनस साइन थीटा एक ब्रैकेट में, अगला है ब्रैकेट में वन प्लस साइन थीटा और अगले ब्रैकेट में one plus tan square theta की वैल्यू वन प्रूव करनी है। तो इसका सोल्यूशन देख लेंगे। देखिए one minus sine theta one plus sine theta, ये क्या लिखा है, ए माइनस बी और ए प्लस बी एक ब्रैकेट में। तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होता है A square minus B square. तो यहाँ पर ए स्क्वायर वन का स्क्वायर करेंगे वन और बी साइन थीटा का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा और one plus tan square theta. तो one minus sine square theta को क्या लिखेंगे, कॉस स्क्वायर थीटा। ये फार्मूला होता है, आप लोग one minus sine square theta, क्योंकि ये फार्मूला पढ़ा होगा, sine square theta plus cos square theta बराबर वन। तो जब इस, इस साइन स्क्वायर थीटा को इधर ले आएंगे तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा के। तो ये आएगा आपका cos square theta cross cos square theta, ये किसके इक्वल हो जाएगा, वन के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, और अगला क्वेश्चन देखिए, ये है sec A plus tan A और एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में वन माइनस साइन ए का मान ज्ञात करना है, फाइंड आउट करना है। तो sec A plus tan A और वन माइनस साइन ए, तो सेक ए को क्या लिखेंगे, सेक ए को हमने यहाँ पे लिखा वन अपॉन कॉस ए। ठीक है, सेक ए को one upon cos A plus tan A को क्या लिखेंगे, sine A upon cos A और one minus sine A. One upon cos A common ले लेंगे तो वन प्लस साइन ए और one minus sine A, one upon cos A और one plus sine A one minus sine A को क्या लिखेंगे, one minus sine square A. Sine one minus sine square A को कॉस स्क्वायर ए और अपॉन कॉस ए, तो कॉस कॉस कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, कॉस ए बचेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदि टेन ए बराबर क्या है, चार बटा तीन हो तो कॉट ए का मान ज्ञात करना है। तो कॉट ए को क्या लिखेंगे, वन अपॉन टेन ए, ठीक है। तो वन अपॉन चार बटा तीन, ये तीन ऊपर चला आएगा तो कॉट ए क्या हो जाएगा, कॉट ए की वैल्यू तीन बटा चार, इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये आपका, ये सीट आपके होमवर्क के लिए है, इस होमवर्क को करिए। ओके।